तो दोस्तों अगर आप यहाँ पे बैंक की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए बहुत बड़ी बम्पर भर्ती आ चुकी है। जी हाँ दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे एसबीआई भर्ती के बारे में। एसबीआई में आपकी ऑफिशियल वैकेंसी रिलीज हो चुकी है। ऑल इंडिया लेवल की भर्ती रहने वाली है, मेल और फीमेल दोनों ही अप्लाई कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, पाँच हज़ार से ज़्यादा पदों पर आपके क्लेरिकल की वैकेंसीज निकल चुकी है। वैकेंसीज में सैलरी भी आपकी काफ़ी अच्छी बताई जा रही है। लास्ट डेट आपकी सत्ताईस सितंबर रहने वाली है, तो जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट है लास्ट डेट से पहले पहले आवेदन जरूर कर लीजिएगा। अब दोस्तों अप्लाई कैसे करना पड़ेगा वो हम पूरा डिटेल में इस वीडियो में बताने वाले हैं। दोस्तों देख सकते हैं स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की तरफ से आपका ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन रिलीज हो चुका है। आपके जूनियर एसोसिएट के पदों पर वैकेंसी निकल चुकी है। वैकेंसी की ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की डेट सात सितंबर से लेकर के सत्ताईस सितंबर तक रहने वाली है। ऑनलाइन आवेदन आपको करना पड़ेगा। नोटिफिकेशन आपका यहाँ पे पाँच हज़ार से ज़्यादा पदों पे आवेदन मांगे जा रहे हैं। अब आगे हम देख लेते हैं आपका एज लिमिट का क्राइटेरिया क्या रखा गया है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में हम देखेंगे एज लिमिट का क्राइटेरिया, तो मैक्सिमम आपके यहाँ पे अट्ठाईस साल रहेगी, मिनिमम आपके बीस साल रहने वाली है। अलग से एस सी एस टी के कैंडिडेट को पाँच साल का, ओबीसी कैंडिडेट को तीन साल का और पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट को दस साल, पंद्रह साल और तेरह साल का यहाँ पे आपके अकॉर्डिंग टू कैटेगरी आपका यहाँ पे रिलैक्सेशन दिया जाएगा। एक्स सर्विसमैन को भी आपका अलग से तीन साल का एज रिलैक्सेशन दिया जाएगा। काफ़ी अच्छी वैकेंसी है, आवेदन ज़रूर कीजिएगा। इसेंशियल एकेडमिक क्वालिफिकेशन की अगर हम बात करें तो आपको बता दूं कि ग्रेजुएशन यहाँ पे मांगी गई है। किसी भी यूनिवर्सिटी से अगर आपने यहाँ पे ग्रेजुएशन कर रखी किसी भी स्ट्रीम में तो आप आवेदन कर सकते हैं। फाइनल ईयर के कैंडिडेट भी आवेदन कर सकते हैं, लेकिन उनको यहाँ पे फाइनल सिलेक्शन के टाइम में यहाँ पे उनकी मार्कशीट दिखानी पड़ेगी। ये आपका पूरा प्रोसेस मैंने बता दिया है, एज लिमिट का क्राइटेरिया और एजुकेशन क्वालिफिकेशन। इसके अलावा सिलेक्शन प्रोसेस की अगर हम बात करें तो आपको बता दूं कि इंग्लिश लैंग्वेज, न्यूमेरिकल एबिलिटी और रीजनिंग एबिलिटी के आपके क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। एक घंटे का टाइम आपको दिया जाएगा। सौ क्वेश्चंस आपके आने वाले सौ नंबर के। दोस्तों पे स्केल की अगर हम बात करें तो उन्नीस हज़ार नौ सौ रुपये पर मंथ आपको यहाँ पे पे स्केल मिलेगा। इसके अलावा वेतन भत्ते आपके अलग से मिलने वाले। अगर टोटल सैलरी की बात करें तो आपके लगभग पैंतीस हज़ार से ज़्यादा आपके यहाँ पे सैलरी पर मंथ की रहने वाली है। एप्लीकेशन फ़ीस की अगर हम बात करें तो आपको बता दूं कि यहाँ पे S C, S T, P W D, E S M, D E S M candidates के लिए कोई भी चार्जेस नहीं रहेंगे। वहीं general, O B C, E W S candidates की अगर बात करें तो साढ़े सात सौ रुपये पर मंथ आपकी सैलरी रहेगी। अप्लाई कैसे करना पड़ेगा? अप्लाई आपको यहाँ पे ऑनलाइन आवेदन करना पड़ेगा, जो कि ऑलरेडी स्टार्ट हो चुके हैं। लास्ट डेट आपकी सत्ताईस सितंबर रहने वाली है, उसके पहले पहले आपको आवेदन करना पड़ेगा। तो दोस्तों ये काफ़ी अच्छी वैकेंसी निकल चुकी है, आवेदन ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों ऑनलाइन आवेदन का आपको लिंक डायरेक्ट प्रोवाइड करवा दूंगा। आप यहाँ पे बेसिक इन्फो डाल के अपना यहाँ पे प्राइमरी रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। सेकंड स्टेप आपका फोटो और सिग्नेचर का रहने वाला है। थर्ड स्टेप आपका यहाँ पे डिटेल्स रहेगी। चौथा स्टेप आपको प्रीव्यू करना पड़ेगा। पांचवा स्टेप आपका अपलोड करना पड़ेगा फॉर्म को। छठा स्टेप आपका पेमेंट का रहेगा। पहले अपना कम अपना नाम कंफर्म अपना नाम डालना पड़ेगा, मिडिल नेम, लास्ट नेम और लास्ट नेम के बाद में अपना फुल नेम आपका यहाँ पे आ जाएगा। उसके बाद में आपको mobile number, valid mobile number आपको वापस से डालने पड़ेंगे, कंफर्म करना पड़ेगा उनको। फिर इसके बाद में आपको वैलिड ईमेल एड्रेस डालना पड़ेगा।
सिक्योरिटी कोड डालने के बाद में आपको सेव एंड नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक करना पड़ेगा। ये आपका प्राइमरी रजिस्ट्रेशन रहेगा। उसके बाद में आपको डिटेल में दूसरे नंबर पे फोटो और सिग्नेचर अपलोड करने पड़ेंगे, अपनी डिटेल सारी फिल करनी पड़ेगी। लास्ट में अपना पूरा फॉर्म अपलोड करके पेमेंट करना पड़ेगा। ये आपका पूरा प्रोसेस रहेगा ऑनलाइन आवेदन करने का। काफ़ी अच्छी वैकेंसी, आवेदन ज़रूर कीजिएगा। अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।